हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आज के हमारे नए क्लास में। जैसा कि हमने आपसे कहा था कि जो ट्वेल्थ वाले बच्चे हैं उनको हम सेट सॉल्व कराएँगे, यानी अनसॉल्व पर काम करेंगे। तो इससे पिछले क्लास में हमने आपको 2021 का सेट नंबर दो पूरा पेपर आपको दिखा दिया था, पेपर पैटर्न बता दिया था कि आपका कैसा पेपर आने वाला है यूपी बोर्ड के एग्जाम में। तो आज से हम स्टार्ट करेंगे, इसके सॉल्यूशन करेंगे कि किस तरीके से आप किस तरीके का आंसर जो है, क्वेश्चन का आंसर आप क्या लिखेंगे। तो आज हम स्टार्ट करने जा रहे हैं दो हज़ार इक्कीस का सेट नंबर दो, जिसका पूरा पेपर हम आपको इससे पिछले क्लास में दिखा चुके हैं। स्टार्ट करेंगे खंड सा से, क्योंकि हमने आपको बताया था पाँच खंडों में बटा होता है। तो स्टार्टिंग के जो ऊपर के दो खंड हैं, आ और बा वाला, एक में आ वाले में मल्टीपल चॉइसेस है और बी बा वाले जो खंड है उसमें एक एक नंबर के क्वेश्चन है। तो ये वाला जो पार्ट है उसको हम बाद में कराएँगे क्योंकि छोटे छोटे से क्वेश्चन होते हैं। स्टार्ट हम करेंगे खंड सा से, यानी जो तीसरा वाला खंड है यहाँ से, यानी कि क्वेश्चन नंबर तीन। इसमें जो क्वेश्चन आते हैं वो आते हैं दो दो नंबर के। तो इसका जो पहला क्वेश्चन है पढ़ते हैं, समझाते हैं इसके बारे में। पहला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर तीन का का लिखा होगा आपके, अगर आपके पास अनसॉल्व पेपर है तो उसमें आप देख सकते हैं, लिखा होगा कि समविभव पृष्ठ को परिभाषित कीजिए और इसकी दो विशेषताओं का उल्लेख कीजिए। यानी आपको क्या करना है, सबसे पहले समविभव पृष्ठ के बारे में आपको लिखना है। आप देखिए दो नंबर में आया है तो एक नंबर में समविभव पृष्ठ आ जाएगा और दूसरे नंबर में जो दो विशेषताएं हैं उनके बारे में। तो सबसे पहले समविभव पृष्ठ क्या होता है, बहुत आसान है, नाम से ही पता चल रहा है समविभव। सम का मतलब होता है समान, यानी ऐसा पृष्ठ जिसके प्रत्येक बिंदु पर, यानी एवरी पॉइंट जो है, ऐसा ऐसा पृष्ठ जिसके प्रत्येक बिंदु पर विभव का मान समान होगा, वही क्या कहलाएगा, समविभव पृष्ठ कहलाएगा। तो यही हमने यहाँ पर लिख दिया है कि ऐसा पृष्ठ जिसके प्रत्येक बिंदु पर विभव का मान समान होता है समविभव पृष्ठ कहलाता है। उसके बाद इसकी विशेषता क्या होगी, तो पहली विशेषता ये है कि प्रत्येक बिंदु पर जो विद्युत क्षेत्र की तीव्रता होती है वो पृष्ठ के कैसी होती है, परपेंडिकुलर होती है, यानी कि लंबवत होती है। विद्युत क्षेत्र की तीव्रता को किससे लिखते हैं, तो ये भी आपको पता होना चाहिए, ई से लिखते हैं। क्या पहला पॉइंट है विशेषता कि जो भी बिंदु होते हैं जितने भी, वो ई के क्या होते हैं, पृष्ठ के जो ई होता है वो पृष्ठ के कैसा होता है, लंबवत होता है। उसके बाद जो दूसरी विशेषता है वो ये है कि विभव समविभव पृष्ठ पर किसी बिंदु के आवेश को एक बिंदु से दूसरे बिंदु तक ले जाने में किया गया कार्य शून्य होता है। क्या कह दिया गया कि अगर आप कोई भी समविभव पृष्ठ पर कोई भी एक ऐसा बिंदु का आवेश ले लेते हैं, एक बिंदु से दूसरे बिंदु तक जब आप जाएँगे तो जाहिर सी बात है अगर आप एक बिंदु से दूसरे बिंदु पर कहीं जाते हैं तो कुछ ना कुछ काम होता है। लेकिन यहाँ पर क्या होता है, काम जो भी हो रहा होता है यानी डब्लू जो वर्क है वो क्या हो जाए, जीरो हो जाता है। तो इसकी दो विशेषताओं के बारे में हमने लिख दिया है। अगर आप इतना लिख देते तो आपको यहाँ पर दो नंबर मिल जाते हैं। उसके बाद जो इसका सेकंड क्वेश्चन है वो देखिए क्या दे रखा है कि ई वन और ई टू क्या दे रखे हैं, विद्युत वाहक बल। तो आपको पता होना चाहिए विद्युत वाहक बल को हम ई से डिनोट करते हैं उसके बाद आर वन और are to क्या है, दो आंतरिक प्रतिरोध है। तो यहाँ से आपको क्या पता चला कि जो हमारा विद्युत वाहक बल है उसको ई से डिनोट करते हैं और आंतरिक प्रतिरोध जो होता है वो उसको स्मॉल are से करते हैं। लेकिन जो प्रतिरोध होता है केवल उसको हम कैपिटल आर से करते हैं, तो ये भी आपको पता होना चाहिए। जो प्रतिरोध होगा उसको हम कैपिटल आर से, और अगर आंतरिक प्रतिरोध की बात आ रही है तो वहां पर हम स्मॉल are का यूज करते हैं। क्या कहा गया है कि आर वन और are to आंतरिक प्रतिरोध वाली दो बैटरियां कहाँ में जुड़ी हुई हैं, समांतर क्रम में जोड़, जोड़ी हैं। तुल्य बैटरी का जो विद्युत वाहक बल यानी ई और आंतरिक प्रतिरोध आर, ये दो चीजें आपको फाइंड आउट करनी है, यानी ई निकालना है और आपको आर निकालना है। अब हालांकि ये क्वेश्चन जो है केवल आया है दो नंबर में, तो आपको क्या करना है, डायरेक्ट आपको ई की जो यहाँ पर वैल्यू आएगी या हम कह सकते हैं फॉर्मूला जो आएगा वो लिख देना है विद्युत वाहक बल का, और आंतरिक प्रतिरोध का है वो आपको लिख देना है, आपको दो नंबर मिल जाएंगे। लेकिन बाई चांस अगर ये क्वेश्चन तीन नंबर में आ जाता है तब आप क्या करेंगे, तो इसलिए इस क्वेश्चन को हम दो नंबर के अकॉर्डिंग नहीं सॉल्व कराएंगे। कैसे कराएंगे पूरा डिटेल में आपको बताएंगे कि कैसे हम ई और आर को फाइंड आउट करेंगे। तो सबसे पहले हमने लिख दिया है कि माना वैद्युत स्रोत का जो विद्युत वाहक बल है उसको हमने ई मान लिया है और आंतरिक प्रतिरोध क्या मान लिया है, आर मान लिया है, क्योंकि वहां पर ऊपर क्या दे रखा था ई वन ई टू, तो मान लिया जो वैद्युत वाहक बल होगा विद्युत स्रोत का वो ई है, आंतरिक प्रतिरोध आर ही हमने मान लिया है। फिर क्या लिख दिया, फिर हमने ये वाली लाइन लिख दी है क्वेश्चन से कि आंतरिक प्रतिरोधों आर वन व are to वाले दोनों बैटरियां समांतर क्रम में जुड़ी हैं। तो ये हमने लाइन जो है यहाँ से लिखी गई है क्वेश्चन से। उसके बाद देखिए क्या लिखा है, अगर यहाँ पर समांतर क्रम में जुड़ी हुई है, एक बात आपको बताते हैं, दो क्रम होते हैं, एक समांतर होता है और एक श्रेणी क्रम होता है, ठीक है। श्रेणी क्रम का जो फॉर्मूला होता है वो हो जाता है आर बराबर R one plus R two, जैसे जितने भी आगे जोड़े गए R one R two R three, तो इस तरीके से जोड़ दिए जाते हैं। अगर समांतर की बात आती है तो वहाँ पर हम इसका उल्टा कर देते हैं। उल्टा का मतलब किस तरीके से, जैसे one upon R one plus one upon R two, इस तरीके से, मतलब वन अपॉन में करके लिखते हैं। तो ये दो फॉर्मूले आप याद कर लीजिए। अगर समांतर है तो हम वन अपॉन करके लिखते हैं, और अगर श्रेणी की बात आती है तो हम कैसे लिखते हैं, जैसे आर बराबर R one plus R two, समझ गए आप। तो यहाँ पर क्या बात करी जा रही है, समांतर क्रम में, तो लिख दिया है कि अगर बैटरियां जो है समांतर क्रम में जुड़ी हुई हैं तो इनका आंतरिक प्रतिरोध क्या हो जाएगा, one upon R is equals to one upon R one plus one upon R two. क्या है हमारा आंतरिक प्रतिरोध, तो आंतरिक के लिए क्या यूज किया है, स्मॉल are का। फिर क्या किया है, नॉर्मली यहाँ पर हमने एलसीएम ले लिया। एलसीएम कैसे लेते हैं, तो नीचे वाले की आपस में गुणा कर दी, इसकी आप इधर गुणा कर दीजिए और इसकी इधर गुणा कर दीजिए, तो देखिए R one plus R two आ गया, ठीक है। इधर हमारा वन अपॉन are जैसे चल रहा था वैसे ही चलता रहा। अब क्या करेंगे, यहाँ पर हम आर की वैल्यू निकालेंगे, किसकी, आर की। तो क्या किया, दोनों ओर आपने क्या करना है, भिन्न को पलट देना है। मान ले इसको ऊपर ले आएंगे और इसको नीचे, ऐसे इधर वाले को ऊपर ले आएंगे, इधर वाले को नीचे ले आएंगे। कहने का मतलब है कि आपको दोनों भिन्नों को, फ्रैक्शंस को पलट देना है। तो पलट दिए तो हमारी फाइनली are की जो वैल्यू आ गई वो कितनी आ गई, आर बराबर आर वन are to और अपॉन में R one plus R two. यही आपका पहला आंसर हो जाएगा। देखिए दो नंबर में था, आप आंतरिक प्रतिरोध डायरेक्ट ये लिख देंगे तो आपको एक नंबर मिल जाएगा। फिर आप लिख कर दिखा दीजिए कि जहाँ पर जो आर है वो क्या है, आंतरिक प्रतिरोध है। उसके बाद अब हमसे ई निकालने के लिए कहा जा रहा है, तो अब ई निकालने के लिए क्या करेंगे, पहले हम आई का यूज़ करेंगे। क्यों आई निकालेंगे, अब आई क्यों निकालेंगे तो वो भी समझ लीजिए। क्या लिखा हुआ है कि बैटरियों से प्राप्त अधिकतम वैद्युत धाराएँ जो होती है वो E one upon R one व E two upon R two है, तब कुल विद्युत धारा। अब यहाँ पर विद्युत धारा को हम किससे लिखते हैं, आई से लिखते हैं, और फॉर्मूला होता है ई बराबर I R. आपने ओम का नियम पढ़ा होगा, यहाँ पर V बराबर I R, ये तो पढ़ा होगा आपने ओम का नियम, तो ओम के नियम से ही हमने निकाला है ई बराबर I R. वहाँ पर V क्या था, वोल्टेज था, यहाँ पर ई क्या है, विद्युत वाहक बल है, आई धारा है, यहाँ पर भी आई धारा है, आर यहाँ पर क्या है, प्रतिरोध है, लेकिन यहाँ पर आर क्या है, आंतरिक प्रतिरोध है। तो फॉर्मूला क्या हमने बना लिया, ई बराबर I R, I R निकाला, क्या किया, आर को नीचे भेज दिया तो क्या हो जाएगा, ई अपॉन आर. तो आई बराबर क्या आ जाएगा, ई अपॉन आर. तो देखिए यहाँ पर दो चीजें हैं, ई वन ई टू, तो और आर कितने, वो भी आर वन आई टू है, तो I one के लिए क्या हो जाएगा, E one upon R one. उसी तरीके से आई टू के लिए क्या हो जाएगा, E one और E two upon R two. तो यहाँ पर बैटरियाँ दो थी तो हमने यहाँ पे लिख दिया कि बैटरियों से जो प्राप्त विद्युत धारा होगी यानी आई जो होगी वो दो होंगी, I one के लिए हो जाएगा E one upon R one और आई टू के लिए हो जाएगा E two upon R two. अब क्या करेंगे, दोनों को हम जोड़ देंगे। देखिए यहाँ पर आई बराबर जो है वो दोनों को जोड़ दिया, सिंपली यहाँ पर वो भी हमने यही किया है, क्या किया, केवल एलसीएम ले लिया, नीचे का करेंगे इंटू तो आर वन are to, इसकी इधर करेंगे तो ई वन are to आ गई, इसकी इधर करेंगे तो ई टू आर वन. ये जो यहाँ पर नंबर लिखे हुए इनको आप सफिक्स में लिखिए इस तरीके से कुछ, तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। फिर उसके बाद क्या किया, आई निकाल लिया। अब निकालना हमको क्या है, ई निकालना है, तो बहुत हमने आपको फॉर्मूला बता दिया, ई बराबर I R. क्या किया, बस डायरेक्ट यहाँ पर हमने आई की जो वैल्यू ये वाली निकाली है इसको उठा के यहाँ पर रख दिया और बस ये हमारा सॉल्व हो गया है। आर की वैल्यू हम ऊपर निकाल चुके थे वो भी हमने रख दी, ये वाला ये वाला कैंसिल हो जाएगा और बचा हमारा क्या, E one R two plus E two R one upon R one plus R two. तो जो हमसे क्वेश्चन में पूछा जा रहा था कि ई वन आपको क्या निकालना है, विद्युत वाहक बल यानी कि ई का मान और आर का मान, तो दोनों ही हमने यहाँ पर फाइंड आउट कर दिए। सबसे पहले हमने आर निकाल लिया जिसकी ये वैल्यू आई थी, उसी उसके बाद हमने ई निकालने के लिए पहले आई का आई को निकाला क्योंकि इस फॉर्मूले में आई की ज़रूरत पड़ रही थी, तो इसलिए आई निकाल लिया, फिर यहाँ पर आकर पुट कर दिए, यहाँ से हमको ई का मान भी मिल गया। फिर से बता रहे हैं अगर दो नंबर में आता है डायरेक्ट आपको फॉर्मूला लगाना है, मतलब कि फॉर्मूला आपको डायरेक्ट लिख देना है आर का और ई का, अगर दो नंबर में आता है तो, वरना अगर तीन चार नंबर में है तो आपको ये पूरा करना पड़ेगा। तो I hope ये क्वेश्चन आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। उसके बाद तीसरे का जो गा क्वेश्चन है यानी कि थर्ड नंबर, वो कुछ इस तरीके से है कि हाइड्रोजन परमाणु में एक इलेक्ट्रॉन तृतीय उत्तेजित अवस्था में है, अंततः वह सामान्य अवस्था में लौटता है, उत्सर्जित होने वाली संभाव, संभावित पर रेखाओं को चित्रित कीजिए और इनकी संख्या को भी उल्लेख कीजिए। तो आपको क्या करना है, यहाँ पर जितनी भी इलेक्ट्रॉन दे रखे हो, तीन दे रखे हो, तीन उत्तेजित अवस्था में है, चार है, पाँच है, तो आपको क्या करना है, इस तरीके से ऊर्जा स्तर बना देना है। क्या बनाना है, ऊर्जा स्तर। हालांकि इस क्वेश्चन में पूरा तीन दे रखा है, तो आपको क्या करना है, हम आपको नीचे से दिखाते हैं। आपने हाइड्रोजन की श्रेणियां पढ़ी होंगी, लाइमन, बामर, पाशन, ब्रैकेट और फुंड, ये पांच श्रेणियां होती हैं हाइड्रोजन की, आपको पता होना चाहिए। क्वेश्चन में था तीन यानी तृतीय के लिए, तो हम आपको क्वेश्चन इसका आंसर आप कैसे लिखेंगे, बस लाइमन वाला आपको बना देना है, बामर और पाशन, बस ये तीन आपको इस क्वेश्चन के लिए बना देना है और आपका आंसर कंप्लीट हो जाएगा। बस यहाँ पर आपको इसकी लेकिन वैल्यू भी लिख कर दिखानी पड़ेगी कि पाशन के लिए होती है माइनस का one point five one E V क्या है इलेक्ट्रॉन वोल्ट, उसके बाद बामर श्रेणी के लिए होती है माइनस का थ्री पॉइंट इलेक्ट्रॉन वोल्ट, इसी तरीके से लाइमन के लिए होती है माइनस का तेरह पॉइंट छः इलेक्ट्रॉन वोल्ट। अगर आपको ये नहीं याद रहती तो इसके लिए एक फॉर्मूला भी दिया गया है, माइनस का R H C upon N square. क्या है, माइनस का R H C upon N square. यहाँ पर आर क्या है, यहाँ पर रिडबर्ग नियतांक है, एच यहाँ पर प्लांक नियतांक है, सी प्रकाश की चाल है और एन तो यहाँ पर संख्या है। जैसे कि लाइमन के लिए एन का मान वन रखेंगे, बामर के लिए एन का मान दो रखेंगे, ऐसे पाशन के लिए तीन, ब्रैकेट के लिए चार और यहाँ पर फुंड के लिए क्या रखेंगे हम, पाँच रखेंगे। इसी तरीके से ये जो चलती आ रही है अनंत तक चलती आ रही है। अगर आपको जितनी भी निकालनी है आप इस फॉर्मूले के जरिए निकाल सकते हैं किसी भी ऊर्जा को। तो I hope समझ में आपको आ गया होगा। अगर क्वेश्चन में तीन था तो आपको कहाँ तक बनाना है, केवल इस डायग्राम को इतना बनाना है, ठीक है। अगर जिस, जैसा क्वेश्चन है उसके अकॉर्डिंग आपको लिख देना है। संख्या बतानी थी तो हमने संख्या भी बता दी है कि एन बराबर तीन तक निकालेंगे और इधर हमने साइड में इसकी ऊर्जा भी बता दी। ये क्वेश्चन हो गया। उसके बाद क्वेश्चन नंबर घा कि इलेक्ट्रॉन एवं प्रोटॉन को समान विभव पर त्वरित किया जाता है, किसका संवेग कम और संबद्ध डी ब्रॉगली तरंगदैर्ध्य अधिक होगी। तो ये क्वेश्चन जो है थोड़ा सा न्यूमेरिकल बेस्ड है, लेकिन आया ये भी दो नंबर में है। फिलहाल थोड़ा सा ये लॉन्ग क्वेश्चन हो जाएगा बट आपको पूरा समझ में आ जाएगा। फिलहाल इस क्लास में हम इतना ही रखेंगे इस, इस वाले क्वेश्चन को, और आने वाले, आगे आने वाले क्वेश्चन को हम आपको अगले क्लास में सॉल्व कराएंगे, क्योंकि ये वीडियो थोड़ी सी बड़ी हो गई है। तो इस क्लास में इतना ही रखते हैं। हम मिलते हैं आपसे अगले नेक्स्ट वीडियो में अगले नेक्स्ट क्वेश्चन के संग। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।